साथियों, कॉंग्रेस ने इससे भी आगे खादी जो कॉंग्रेस की एक जमाने में पहचान हुआ करते थे खादी का कुर्ता पहना मतलब लोग उसको नेताजी मान कर उसके घर में चकर काड़ते थे खादी से जितना राजलितिक फायदा उठाना चाहिए उन्होंने उठाया लेकिन भाईयों बेहनों जो लोग खादी को भूल गए है खादी को छोड़ दिया जो खादी गरीब माता हो बेहनों को रोजी देती है जो खादी गाउं के अंदर रोजगार देती है लेकिन मोदी ने उस खादी को अंतर राष्ट्रे ब्रांड बनाने का काम किया तो उनको खादी बोलने में ही दिक्कत हो रही है मैं अगर सिरफ अपने इस बनारस मंडल की बात करूँ न सिरफ यहा की आपको आनन्द होगा भाइयो काम कैसे होता है हमारे इस बनारस मंडल की बात करूँ तो यहां पांच साल पहले मैं सिरफ यही की बात कर रहा हूँ पांच साल पहले करीब करीब 90 करोड रुपिय की खादी की भिक्री होती थी एक साल में 90 करोड की आज 170 करोड रुपिय से ज़्यादा ये खादी हमारे इस मंडल में बनती है बिक्ती है अब गरीब को रोजगार मिला के नहीं मिला भाई गरीब के घर में पैसा गया के नहीं गया पूरे देश में ही खादी से जुड़े लोगों की आई बड़ी है लेकिन इन गोर परिवारबादियों ने इससे भी अपना मुँ फेर लिया है